यदि आप Bihar Daroga SI PT के लिए Practice Set लेना चाहते हैं तो 100 क्वेश्चंस का MCQ test total 36 practice set आपको मात्र 250 रुपये में दिए जा रहे हैं। पेमेंट करने के लिए आप इस दिए गए QR code का इस्तेमाल करें या फिर दिए गए बैंक अकाउंट नंबर का इस्तेमाल करें और उसका स्क्रीनशॉट दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर ज़रूर सेंड करें। Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. और आज की जो वीडियो है वो है 50 क्वेश्चंस का सेट Bihar Daroga SI PT के लिए। साथ ही साथ जो 67 BPSC और CDPO की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस सेट को लगा सकते हैं ताकि आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिले। तो चलिए लगाते हैं आज इस सेट को। क्वेश्चन है पहला कि निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है। आंसर है इसका ऑप्शन बी, केवल दो। पूछा गया कौन सा कथन सही है तो केवल दो कथन सही है। मीन्स कि अनुच्छेद 19 के अंतर्गत वाक तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता केवल भारतीय नागरिकों के लिए उपलब्ध है। तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, मतलब कि ये विदेशी नागरिक जो होते हैं उनके लिए ये उपलब्ध नहीं है। अनुच्छेद 19 के अंतर्गत जो वाक तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है। पहला ऑप्शन देख लेते हैं। दिया गया है कि भारतीय स्वतंत्रता अपने नागरिक को संपत्ति हासिल करने या अधिकृत करने की शक्ति प्रदान नहीं करता है। तो यहाँ पे ये कथन गलत है, कैसे ये देख लेते हैं। 44वां संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1978 के तहत मूल अधिकारों की सूची से संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया, लेकिन साथ ही इसे अनुच्छेद 300A, okay ये याद रखिएगा क्योंकि पूछ लिया जाता है, तो 300 का ए के तहत कानूनी अधिकार का हिस्सा बना दिया गया। अतः भारतीय संविधान अपने नागरिकों को संपत्ति हासिल करने या फिर उसे अधिकृत करने की शक्ति प्रदान करता है। भारत में कंपनी के शासन को कब समाप्त कर दिया गया? आंसर है इसका ऑप्शन सी, 1858 में। अगस्त 1858 में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक अधिनियम पास किया और इस अधिनियम यानी कि इस एक्ट के ने भारत में कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया। किसी निचली अदालत द्वारा अपने अधिकार क्षेत्र का अतिक्रमण कर किसी मुकदमे की सुनवाई करने पर न्यायालय द्वारा कौन सी रीट जारी की जाएगी? आंसर है ऑप्शन बी, निषेध आदेश। निम्न में से किसके विस्तार के लिए मोहम्मद बिन तुगलक दीवान ए कोही विभाग की स्थापना की थी?
आंसर है इसका ऑप्शन ए, कृषि विस्तार के लिए। संकट के समय कृषकों को सहायता प्रदान करने के लिए सुल्तान ने केंद्र में दीवान ए कोही नाम से कृषि विभाग की स्थापना की थी। 8 अप्रैल 2021 को किस मंत्रालय द्वारा सार्थक पहल की शुरुआत की गई? आंसर है इसका ऑप्शन सी, शिक्षा मंत्रालय द्वारा। 8 अप्रैल 2021 को शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल ने सार्थक पहल की शुरुआत की, जो देश में राष्ट्रीय शिक्षा नीति कार्यान्वयन में मदद करेगी। भारत के संविधान के निम्न में से किस भाग में समान नागरिक संहिता का उपबंध मौजूद है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, नीति निदेशक तत्व में। संविधान के भाग 4 में वर्णित नीति निदेशक तत्वों के अंतर्गत अनुच्छेद 44 में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता लागू करने की बात कही गई है। संदेश स्थानांतरण का कार्य निम्न में से कौन सी कोशिकाएं करती है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, लंबी शाखान्वित तंत्रिका कोशिकाएं। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध है? आंसर है ऑप्शन सी, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करने से। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में भारत पदक तालिका में किस स्थान पर रहा? आंसर है इसका ऑप्शन बी, तीसरे स्थान पर। इस चैंपियनशिप में ईरान और कजाकिस्तान कुल 17-17 पदक के साथ प्रथम स्थान पर रहे तथा भारत 14 पदक के साथ तीसरे स्थान पर रहा। निम्न में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी शताब्दी के प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था? आंसर है ऑप्शन ए, मगध। 1927 में साइमन कमीशन के गठन का मुख्य उद्देश्य क्या था? आंसर है ऑप्शन बी, संवैधानिक सुधार के प्रश्न पर विचार करना। निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, केवल 1 और 3 कि यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, सही है ये ऑप्शन। फिर है पित्त रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ये भी ऑप्शन सही है। दिया गया यहाँ पे कि दूसरा ऑप्शन की यकृत पित्त रस स्रावित नहीं करता है, तो ये क्वेश्चन गलत है क्योंकि यकृत पित्त रस का स्रावन करता है जो कि एक थैली में संग्रहित होता है और इसे जो है पित्ताशय कहते हैं।
पुस्तक Believe what life and cricket taught me के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है इसका ऑप्शन ए सुरेश रैना। इस पुस्तक में सुरेश रैना ने अपने करियर के दौरान मिली चुनौतियों का जिक्र किया है तथा इस पुस्तक का सहलेखक भारत सुंदरसन है। भारत के निम्न में से किस मुख्य न्यायाधीश ने कुछ समय तक भारत के कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया? आंसर है इसका ऑप्शन बी न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला। निम्नलिखित में से कौन सी कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं? आंसर है इसका ऑप्शन सी केवल 1, 2 और 3, मालप्रभा, तुंगभद्रा और भीमा नदियां। और लक्ष्मण तीर्थ जो है ये कावेरी की सहायक नदी है। अनुच्छेद 239 संबंधित है। आंसर है ऑप्शन बी संघ राज्य क्षेत्रों के प्रशासन से। निम्न साहित्य में से किसमें कश्मीर के राजवंशों की क्रमबद्ध जानकारी मिलती है? आंसर है इसका ऑप्शन डी राजतरंगिणी में। संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों के निर्वहन हेतु उपबंध कर सकता है। आंसर है इसका ऑप्शन ए अनुच्छेद 160 में। निम्न में से कौन सा तापमान का मात्रक नहीं है? आंसर है इसका ऑप्शन डी पास्कल। पास्कल दाब का एसआई मात्रक है, जबकि सेल्सियस, फ़ारेनहाइट एवं केल्विन ये तापमान का मात्रक है, जिसमें कि तापमान का एसआई मात्रक जो है वो केल्विन है। विजय हरारे ट्रॉफी 2020-21 के विजेता टीम निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है इसका ऑप्शन सी मुंबई। मुंबई ने विजय हरारे ट्रॉफी 2020-21 के फाइनल में उत्तर प्रदेश को 6 विकेट से हरा दिया। अजातशत्रु का वंश का क्या नाम था? आंसर है इसका ऑप्शन डी हर्यक वंश। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 76 किस पदाधिकारी से संबंधित है? आंसर है ऑप्शन बी अटॉर्नी जनरल से। यदि प्रतिरोध को दोगुना कर दिया जाए तो विद्युत धारा पर क्या प्रभाव पड़ता है?
आंसर है ऑप्शन सी, आधी हो जाएगी। भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका की शुरुआत हुई उस समय भारत के प्रधान न्यायाधीश इनमें से कौन थे? आंसर है ऑप्शन डी, PN Bhagwati. विश्व का पहला प्लैटिपस अभ्यारण्य किस देश में खोला गया है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया में। अंतर्राष्ट्रीय आतंकी गतिविधियों को लगातार समर्थन प्रदान करने के आरोप में अमेरिका ने किस देश को आतंकवाद का प्रायोजक देश घोषित किया है? आंसर है ऑप्शन डी, क्यूबा को। निम्न कथनों में से कौन सा एक भारत के संविधान की चौथी अनुसूची को सही सही वर्णित करता है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, इसमें राज्यसभा में स्थानों का आवंटन है। किस राज्य में चा खाओ अर्थात काला चावल को भौगोलिक संकेत यानी कि जीआई टैग दिया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, मणिपुर के। चा खाओ एक सुगंधित चिपचिपा चावल है जिसकी मणिपुर में सदियों से खेती की जा रही है। कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? आंसर है इसका ऑप्शन सी, एंटोमोलॉजी। संसद या विधानसभा के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह बिना सदन को सूचित किए अनुपस्थित रहता है। आंसर है इसका ऑप्शन ए, 60 दिन। हजार दिनारी के नाम से मशहूर मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी को कब मिला था? आंसर है इसका ऑप्शन ए, गुजरात विजय के समय में। हाल ही में हाइड्रोजन गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किस देश के नेतृत्व में किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन डी, भारत के नेतृत्व में। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के अंतर्गत the energy forum और federation of Indian petroleum industry April 2021 को वर्चुअल माध्यम से हाइड्रोजन गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया और इसका जो विषय रहा वो हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था भारतीय संवाद 2021। रैले कमीशन किस वायसराय के कार्यकाल में गठन किया गया?
आंसर है इसका ऑप्शन बी, लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में। वायसराय लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में रैले कमीशन का गठन किया गया तथा रैले कमीशन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग की स्थापना हुई थी और 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ। हीमोफीलिया एक अनुवांशिक विकार है जो उत्पन्न करता है। आंसर है इसका ऑप्शन डी, रक्त का स्कंदन न होना। जर्मन वॉच द्वारा जारी वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? आंसर है ऑप्शन सी, 7वां। निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, दिया गया है इधर किताब का नाम और इधर उनके रचनाकार मतलब रचना करने वाले। तो किताब उल रहला का दिया गया है इत्सिंग, तो गलत है क्योंकि किताब उल रहला के जो लेखक हैं वो इब्न बतूता हैं। बाकी के ऑप्शन सही हैं। किताब उल हिंद के लेखक अल बरूनी, के अकबरनामा के लेखक अबुल फजल और राजतरंगिणी के लेखक कलहन। किस भारतीय को टोक्यो पैरालंपिक खेलों के लिए ध्वजवाहक के रूप में चुना गया है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, मरियप्पन थंगावेलु को। निम्न में से कौन सा पारितंत्र का हिस्सा है? आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। सभी पेड़ पौधे, सभी प्राणी एवं सूक्ष्मजीव, अजीव घटक, ये सभी पारितंत्र यानी कि इकोसिस्टम का हिस्सा है। स्टार्च को जल अपघटन से ग्लूकोज बनाने वाला एंजाइम कौन सा है? आंसर है option D, amylase. Fed Cup का संबंध किससे है? आंसर है ऑप्शन ए, महिला टेनिस से। आग के कारण चर्चे में रही टेबल माउंटेन नेशनल पार्क किस देश में स्थित है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, दक्षिण अफ्रीका में। 18 अप्रैल 2021 को दक्षिण अफ्रीका के केपटाउन में स्थित टेबल माउंटेन नेशनल पार्क में आग लग गई थी और यह पार्क यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में शामिल है। कश्मीर घाटी स्थित है। आंसर है इसका ऑप्शन सी, पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणियों के मध्य। किसके सुझाव पर भारतीय राष्ट्रीय संघ का नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया? आंसर है ऑप्शन डी, दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर। टोक्यो ओलंपिक 2020-21 का शुभंकर क्या है?
आंसर है इसका ऑप्शन डी, ए तथा बी दोनों, मिराई तोबा और सोमाइटी। टोक्यो में होने वाले ओलंपिक खेलों के शुभंकर को मिराई तोबा और सोमाइटी नाम दिया गया है और इसे खास जापानी इंडिगो ब्लू रंग का पैटर्न दिया गया है। किस समिति का संबंध जनसंख्या नीति से है? आंसर है ऑप्शन ए, स्वामीनाथन समिति का। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, मणिपुरी। मणिपुरी एक शास्त्रीय नृत्य है और बाकी के जो सब है गरबा, तमाशा, भांगड़ा, ये सभी क्षेत्रीय नृत्य हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य हैं? आंसर है ऑप्शन बी, 15 सदस्य। इसमें 15 सदस्य होते हैं, जिसमें कि 10 अस्थायी सदस्य और 5 अस्थायी सदस्य होते हैं। गंगा के सहायक नदियों में से किस नदियों का उद्गम स्थल नेपाल हिमालय से है? आंसर है ऑप्शन डी, सभी का। घाघरा, गंडक, कोसी, शारदा, इन सभी का उद्गम स्थल नेपाल हिमालय से है। निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में पाखोई वन्यजीव अभ्यारण्य अवस्थित है? आंसर है ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश में। 14 जून 2021 को नाटो शिखर सम्मेलन की 31वीं औपचारिक बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? आंसर है ऑप्शन ए, बेल्जियम में। तो ये थे 50 क्वेश्चंस का सेट। आपने स्कोर इसमें कितना किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कर दें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। साथ ही मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें और मेरे channel blog channel Nisha Raj blog को भी सब्सक्राइब कर अपना प्यार और सपोर्ट ज़रूर दें। धन्यवाद।